शरश्वती पूजा को लेकर भागलपूर सहर में मूर्तिकार लगतार मूर्ति बनाने में लगे हुए हैं यहां बड़ी से छोटी परतिमाओ का निर्मान किया गया है अनेको प्रकार की मूर्ति बनाई जा रही है मूर्ति बना रहे कलाकारों का कहना है कि जितनी लागत मूर्ति निर्मान में लगती है वही बिक्री के समय लागत मूले मूर्तिकारों को नहीं मिल पाता है कलकारों का कहना है कि प्रशाष्चन के द्वारा सभी मूर्तिकारों को लाइसेंस निर्गत करने को लेकर भी मूर्ति की विक्री काफी कम हो गई है कलकार इनको लेकर भी परिशान है कलकारों का कहना है कि एक प्रतिमा को निर्मान में तीन से चार हजार रुपए तक लग जाते हैं और शाथी एक मुर्ती को बनाने में तीन से चार दिन का समय लग जाता है फिर भी उनको उनके मेहनत के हिसाब से और उनकी लागत के हिसाब से उनका लागत मुल्य भी नहीं मिल पाता है वही महिंगाई को लेकर भी बजारों में ज्यादा तर्शमान की कीमत बढ़ जाने के कारण मुर्ति कलाकार काफी परिशान है वहीं मिट्टी के कमी को लेकर भी इन सभी मुर्तिकारों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता है इसके बावजूत भी लागत मुल्य तक नहीं मिल पाता है जिसके कारण भी कलाकार काफी परिशान है और मुर्ती कारण को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है कर दोर। झाल झाल झाल